हाय नमस्कार, स्वागत है एक और नए शानदार वीडियो में। बात करने वाले हैं, अगर आप इस प्रकार से स्मार्ट PVC Voter Card मंगाना चाहते हैं तो उसको आप कैसे घर पे जो है इस तरह का स्मार्ट पीवीसी कार्ड वाला जो है voter id card मंगाते हैं। तो इसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना होता है। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आप जो है स्मार्ट PVC Voter Card अपने घर पे मंगा सकते हैं। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। आइए जानते हैं कि कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना होता है। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे और सबसे पहले क्या करना है, आपको आ जाना है इस वेबसाइट पे, वोटर सर्विस पोर्टल। ये आपका वेबसाइट है जहां से आपको अप्लाई करना है और आपके घर पे फ्री ऑफ कॉस्ट में जो है PVC Voter Card आपके घर पे आएगा। पीवीसी जो स्मार्ट कार्ड होता है और आप उसे हर जगह यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये जो आपका पीवीसी कार्ड आने वाला है ये गवर्नमेंट के द्वारा ही आने वाला है, तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे वोटर्स सर्विस पोर्टल का ये ऑप्शन है। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं वोटर पोर्टल से रिलेटेड। अब यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आपको लॉग इन करना है। देखिए पहले आप लॉग इन करेंगे, जैसे आप ये देखिए लॉग इन है, साइन अप है। अगर आप पहले से अकाउंट बनाए हैं यहाँ पे तो आप लॉग इन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना जो है लॉग इन कर लेंगे। जैसे यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर या ईपिक आईडी या पासवर्ड कैप्चा कोड भर के लॉग इन कर सकते हैं। या अगर आपके पास आईडी पासवर्ड नहीं है तो आप यहाँ देखिए साइन अप का ऑप्शन है, साइन अप पे क्लिक करेंगे, यहाँ मोबाइल नंबर लिखेंगे, एड्रेस लिखेंगे, ईमेल एड्रेस और कैप्चा कोड भर के सबमिट करेंगे तो ओटीपी जाएगा, ओटीपी जाएगा उसको वेरीफाई करेंगे, ईपिक नंबर मांगे तो ईपिक नंबर दे दीजिएगा और सबमिट करेंगे। आपका यहाँ एक अकाउंट इजिली बन जाता है। बहुत सारे लोगों के पास ऑलरेडी इसके पास अकाउंट है तो यहाँ लॉग इन पे क्लिक करेंगे और रजिस्टर मोबाइल नंबर, पासवर्ड जो आपने बनाया था पासवर्ड, वो पासवर्ड लिखेंगे, कैप्चा कोड भर के आप लॉग इन करेंगे। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, लॉग इन कर लेते हैं। लॉग इन करते ही फ्रेंड्स आप लॉग इन हो जाते हैं और सेम उसी तरह से डैशबोर्ड ओपन होता है। आपको थोड़ा सा भी अंतर नहीं समझ में आएगा। अंतर एक ही है कि आप लॉग इन है कि नहीं है। यहाँ कॉर्नर पे आपका साइनिंग और जो साइन अप का ऑप्शन था वो हट जाएगा, आपका नाम शो करेगा जो भी नाम से आपने अकाउंट बनाया हुआ है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ नया रजिस्ट्रेशन करने का ऑप्शन है, यहाँ पे, यहाँ पे ओवरसीज इलेक्ट्रोल्स का ऑप्शन है, यहाँ पे शिफ्टिंग है, ट्रैक करने का ऑप्शन है, know your polling station, EPIC download करने का ऑप्शन है। लेकिन हमें मंगाना है, हमें ईपिक डाउनलोड नहीं करना, हमें स्मार्ट कार्ड मंगाना है, पीवीसी कार्ड मंगाना है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ ये वाला जो shifting of residence, correction of entire entries, मतलब फॉर्म एट आपको भरना होगा, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे फॉर्म एट वाले पे आपको जो है क्लिक करना है। फॉर्म एट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे पूछ रहा है कि एप्लीकेशन फॉर सेल्फ के लिए, अदर किसी के लिए। अगर आप खुद अकाउंट बनाए हैं और खुद ये चीज करना चाहते हैं तो सेल्फ चूज करेंगे। अदर इलेक्ट्रोल का भी ऑप्शन यहाँ पे आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इपिक नंबर लिखना होगा और सबमिट करना होगा। इपिक नंबर लिख के जैसे सबमिट करेंगे आपका जानकारी यहाँ पे आ जाएगा, आपका नाम, आपका रिलेटिव नेम, इसके बाद से आपका जो है पार्ट नंबर, सीरियल नंबर, इससे सब आपका आ जाएगा, विधानसभा का क्षेत्र वगैरह सब चीज आ जाएगा। आपको ओके कर देना है। यहाँ पे आप देखेंगे तो आप किस लिए जो है अप्लाई करना चाहते हैं एप्लीकेशन फॉर्म, तो यहाँ पे आपको शिफ्टिंग रेसिडेंस का ऑप्शन है, मतलब आप अपना जो है रेसिडेंस जो है शिफ्ट कर चुके हैं। करेक्शन करना चाहते हैं एग्जिस्टिंग इनरोल में, तो अगर आपको करेक्शन करना तो ये चुनाव करेंगे। यहाँ है issue of replacement EPIC without correction, मतलब बिना करेक्शन का जो है आप अपना ईपिक जो है रिप्लेसमेंट करना चाहते हैं तो इसको आप चुनाव करेंगे। Request for making as a person with disability, अगर आप विकलांग हो चुके हैं और आप उस पर मार्किंग करना चाहते हैं कि हाँ मैं अब विकलांग हो चुका हूं, तो इसको आप चुनाव करेंगे। तो हम यहाँ तीसरा वाला ऑप्शन को चूज करेंगे, issue of replacement EPIC without correction, बिना कोई सुधार का हम जो है रिप्लेसमेंट करना चाहते हैं ईपिक में, तो इसको हम चूज करेंगे, ओके करेंगे। ओके करते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे इस तरह से आपका शो होगा। आप क्या करेंगे, थोड़ा सा नीचे आएंगे और यहाँ देखिए नेक्स्ट का ऑप्शन है, आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आपका जो इस प्रकार से आएगा कि आप यहाँ पे जो है बताइए आधार डिटेल्स दीजिए, तो यहाँ पे आपको जो है आधार डिटेल्स टिक करना है, आधार नंबर लिख दीजिएगा। मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको देना होगा, तो मोबाइल नंबर सेल्फ यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना जो है मोबाइल नंबर को लिख देंगे। ईमेल आईडी को टिक करेंगे और ईमेल आईडी को यहाँ पे लिख देंगे। मोबाइल ईमेल लिखने के बाद से अब आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपका जो है इस तरह से ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आपने ऑलरेडी ही स्टार्टिंग में चूज कर लिया कि हम जो है रिप्लेसमेंट करना चाहते हैं बिना किसी करेक्शन का, तो ये ऑलरेडी यहाँ पे ठीक है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे जो है application issue for of replacement of without correction, तो इसमें आप क्या करना चाहते हैं। देखिए यहाँ पे लॉस्ट का ऑप्शन है, मान लीजिए लॉस्ट का मतलब होगा चोरी हो गया है। सपोज आप लॉस्ट पे चूज किए तो लॉस्ट का मतलब चोरी हो गया। तो यहाँ एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आपको देना होगा, जैसे कि कोई एफआईआर या पुलिस रिपोर्ट, तो उसके लिए आप यहाँ पे जो है उसका फाइल चूज करके आप अपलोड करेंगे अगर चोरी हो गया है तो। दूसरा ऑप्शन है destroy due to reason behind control like flood, fire या नेचुरल डिजास्टर, मतलब किसी प्राकृतिक आपदा या, या आग में या फ्लड में जो है हमारा खराब हो गया है, डिस्ट्रॉय हो चुका है, तो ये चूज करेंगे तो इसमें कोई आपका डॉक्यूमेंट्स वगैरह नहीं मांगेगा, तो ये वाला आपको चुनाव कर लेना है। एक और ऑप्शन है म्यूटिलेटेड आ गया है, तो इसमें आपको ये चुनाव नहीं करना है। इसका मतलब हो गया कि वो किसी कारणवश से किसी पर्सन के द्वारा नुकसान पहुंचा दिया गया उस मतलब डॉक्यूमेंट्स को। डॉक्यूमेंट्स मतलब क्या, जो आपके पास पहले से voter id card है उसमें कोई दिक्कत आ गया है। तो बस हम ये कहना चाहते हैं कि अगर आपको सही से मंगाना है तो ये दूसरा ऑप्शन चूज करिए कि आपका जो है आ, मतलब फ्लड में या आग में जल गया या नेचुरल डिजास्टर की वजह से खराब हो गया है, तो ये दूसरा ऑप्शन चुनाव करेंगे और नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद से यहाँ पे अपना प्लेस लिख देंगे कि कहाँ से आप voter id card के लिए आवेदन दे रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे अगेन नेक्स्ट कर देना है, तो अपना गांव का नाम लिख दीजिएगा या शहर जो होता है वो लिख दीजिएगा, ब्लॉक का भी नाम लिख सकते हैं। फिर नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे आपको कैप्चा कोड को भरना है, जो भी आपका कैप्चा कोड यहाँ लिखा हुआ है, और उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे जो है प्रीव्यू एंड सबमिट पे क्लिक करेंगे। प्रीव्यू एंड सबमिट पे क्लिक करते हैं, इस प्रकार से आपका फॉर्म एट आएगा। एक बार जानकारी को अच्छे से वेरीफाई करेंगे कि जो भी आपने यहाँ पे जानकारी दिया सब चीज सही है, इसमें कोई भी गलती है तो आप क्या करेंगे, यहाँ एडिटिंग कर सकते हैं। देखिए कीप एडिटिंग का ऑप्शन है, नहीं गलती है तो आप यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, आपका जो है ये फॉर्म सबमिट हो जाएगा। और उसके बाद से आपको यहाँ पे एक जो है आईडी नंबर मिलेगा। ये आपको एक्नॉलेज नंबर होता है, ये इसे आप नोट करके रखेंगे और आप इसी से ट्रैक करेंगे। ट्रैक कैसे करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको दिया हुआ है ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, आप इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको जो है रेफरेंस नंबर जो प्राप्त हुआ है उसे लिखेंगे, यहाँ राज्य चूज करेंगे, सबमिट करेंगे तो आपका दिखा देगा कि आपका प्रोसेस कहाँ तक हो चुका है। जैसे प्रोसेस आपका कंप्लीट हो जाएगा तो देखिए इसमें होता क्या है ना, जैसे आप आवेदन करेंगे ये डाटा तुरंत जो आपके बीएलओ के पास जाता है, जो आपके हर एक पंचायत में एक बीएलओ होते हैं गाँव में, वो बीएलओ क्या करते हैं, वेरीफाई करते हैं कि हाँ जो आवेदन करता है सही है, इसका जो भी डॉक्यूमेंट्स है सब चीज सही है। उसके बाद जैसे बीएलओ वेरीफाई कर लेता है ना, उसके बाद आपको जो है तुरंत एक जो है voter id card जो है स्मार्ट पीवीसी कार्ड है वो आपके घर पे भेज देता है कुरियर के माध्यम से, जो पोस्ट ऑफिस है उसके माध्यम से आपके घर पे भेजा जाता है। तो इस प्रकार से हमने फ्रेंड डिस्कशन किया कि किस प्रकार से आप जो है पीवीसी स्मार्ट कार्ड को अपने घर पे मंगाएंगे, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में। तो ये प्रोसेस था फ्रेंड्स। और जैसे अब मेरा ये आएगा तो मैं आपको एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा कि कितने दिन में आया और फिर से आप कैसे आवेदन कर सकते हैं अगर उसमें कुछ बदलाव करना हो, तो ये सारी चीजें हम जो है नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो हम वेट कर लेते हैं कि मेरे घर पे जो है ये पीवीसी स्मार्ट कार्ड कितने दिन में आ जाता है। जो आपका voter id card पे एड्रेस है ना, और जो आपका नाम वगैरह है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर है, उसी एड्रेस पे आपका जो है प्रॉपर ये voter id card आएगा आपके घर पे पीवीसी स्मार्ट कार्ड प्रिंट होके, फिजिकली आएगा, हार्ड कॉपी आएगा। जी हाँ दोस्तों, तो ऐसे फिलहाल अगर आप इससे पहले जानना चाहते हैं कि ईपिक डाउनलोड कैसे करते हैं तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, वीडियो नहीं देख, देख लीजिएगा। वोटर कार्ड में करेक्शन कैसे करते हैं इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप चैनल पे जाएंगे ना आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा। नया voter id card कैसे बनाते हैं, उसके लिए कैसे अप्लाई करना होता है, प्रॉपर गाइडलाइंस के साथ मैंने वीडियो बनाया हुआ है, तो वीडियो नहीं देखे तो देख लीजिएगा, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको समझ में आया होगा कि वोटर कार्ड को कैसे घर पे मंगाएंगे जो स्मार्ट पीवीसी कार्ड है। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
Audio Jungle.